वहानों को बढ़ावा देने के लिए राजिसान में पहला फास्ट चार्जिंग स्टेशन का शुभाराम हो गया है राजानी जैपूर में केंद्रे मंत्री अर्जुना मेगवाल ने रामबाग सरकल सीथ पैट्रोल पंपर इसका लोकारपन किया वहीं मेगवाल ने आटोमाबाइल सेक्टर में मंदी को लिकर भ्रह्म फैलानी के बाद भी कही ये रिपोर्ट देखिए केंद्र सरकार इवाहनों को प्रोटसाहित करने के लिए काम कर रही है इसी दिशामी केंद्री मंतरी अरजुन राम मेगवाल ने डीसी फास चार्जर भारत 001 इलेक्ट्रिक वाहन चार्जिंग स्टेशन का लुकारपन किया अब शेहरवासी 90 मिनिट में अपने इलेक्ट्रिक गाड़ी चार्ज करवा कर 140 किलो मिटर तक चला सकेंगी इलेक्ट्रिक वाहनों को प्रोट्साहित करने के लिए सरकार चार्जिंग स्टेशन लगाने के लिए बतोर सबसिडी आर्थिक मदद दे रही है हाला कि ये मदद चार्जिंग स्टेशन से जड़े उपकरणों की लागत पर मिर्भर करेगी पहले चरण में 1000 चार्जिंग स्टेशन लगाई जा रही है हर चार्जिंग स्टेशन पर 6 चार्जर होंगे यानि 6000 गाडियों को एक बार में चार्ज किया जा सकेगा ऐसे में एक चार्जर से 24 घंटे में कम से कम 15 गाडियां चार्ज हो सकेगी सबसे अधिक चार्जिंग स्टेशन 40 लाग से अधिक जनसंख्या वाली शहरों में लगा जा रही है लेकिन 10 लाग से अधिक जनसंख्या वाली शहर में चार्जिंग स्टेशन लगा सकती है निजी जमीन या सालजनिक जगों पर चार्जिंग स्टेशन लगा सकते हैं चार्जिंग स्टेशन लगाने वालों को ऑनलाइन सेवा भी देनी होगी जैसे अपने वाहन के चार्जिंग के समय को ग्राहक ऑनलाइन बुक कर सकेंगे वहीं चार्जिंग स्टेशन के लिए किसी भी विद्यूद डिसकॉम से बिजली ली जा सकती है यह जो आज यहां पे चार्जिंग स्टेशन लगाया गया है वो एलेक्ट्रिक विकल्स को चार्ज करेगा और एक बार में यह जो विकल्स यहां से चार्ज होगा वह 140 किलोमीटर तरक जा सकता है इसको एक बार पूरा गाड़ी को चार्ज करने के लिए करीब 90 मिनिट लगेंगे यह दोनों ही बातें जो आम आदमी है उसके कम समझ में आ रही हैं भी लेकिन मैं यह कहूँगा कि जब कोई बहुत बड़ी योजना के लिए काम होता है तो उसकी जो इनोविशन की शुरुवात है वो ऐसे ही मापदनों से होती है उधर केंजरी मंत्री ने मंदी को लेकर बताया कि बाजार में भ्रम फैलाय जा रहा है आटो मोवाईल सेक्टर में मंदी नहीं है डीजल और पेट्रोल के वाहनों को बंद करने की सरकार की मंद्शन नहीं है हालांकि प्रदूशन को कम करने और विदेशी मुद्राभंडार की बचत करना मकसद जरूर है उटो सेक्टर में जो मंदी का विशेफ पेपरों में केज़े के हम सुनते हैं और मैंने ओटो सेक्टर के धौत बड़े बड़े लोगों के साथ मीटिंग की उन्होंने का ये इलेक्ट्रिक वेहिकल को लेकर के हमारे यह यह ब्रह्म है तो ब्रह्म तो दूर करना ही पड़ेगा ना बीएस फोर से बीएस सिक्स में हम आएंगे मेखवाल ने चिदंबरम मामले पर कहा कि बदले की भावना से कोई काम नहीं हो रहा आयनेक्स मीडिया एक बड़ा घोटाला है उन्होंने आरोब भी लगाया कि चिदंबरम परिवाग के पास देश और विदेश में इतनी संपतियां कहां से आई प्रष्टाचार की जाच होगी कि परदानमंत्री जी ने लोगसबा के फ्लोर से भी बोला कि हम बदले की भावना से कारवाही नहीं करते हैं हम पांच साल सासन में पिछले रहे कभी यह कह रहे हैं कॉंगरेस वाले जल्दी कर रहे हो पांच साल हम रहे ना भई अब ये बताईए आयनेक्स मीडिया का केश अगर खुलता है और उसमें ये शिदमर्म जी उसमें वितमंतरी होते हैं और आपके जो उनके परमोटर हैं वो कहते हैं कि वितमंतरी जी ने ये कहा कि आप कार्तिक से मिलो और उसके बाद कार्तिक के खातों में अनापसना पैसा आता है तो ऐसे में तो कारोई होगी होगी भई किसी के खाते में जाएगी तो होगी भई बहरहाल एलेक्टर कारों के खरीदारों को फास्ट चारजिंग स्टेशन के शुरू हने से थोड़ी रहा ज़रूर मिलेगी नवीन शर्मा, फर्स्ट इंडिया न्यूज, जैप्र